नमस्कार सभी को, मैं देवेंद्र पाल स्वागत करता हूं आप सभी का DSP coaching centre में। देखिए आज की वीडियो में हम DSEU junior assistant के लिए reasoning का प्रैक्टिस सेट टू लेकर आए हैं। देखिए इससे पहले प्रैक्टिस सेट फर्स्ट हम कंप्लीट कर चुके हैं, जिसमें एनालॉजी के टाइप नंबर फर्स्ट के क्वेश्चन हमने कंप्लीट करेंगे और इस वीडियो में हम सेकंड प्रैक्टिस सेट में एनालॉजी का टाइप सेकंड कंप्लीट करेंगे, यानी टाइप सेकंड अक्षर सादृश्यता। देखिए बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है और इस टॉपिक से आपके एग्जाम में दो से तीन क्वेश्चंस जरूर पूछे जाएंगे आपकी DSEU junior assistant में, इसलिए वीडियो को कंप्लीट देखना और सभी क्वेश्चन अच्छे से कंप्लीट कर लेना। चलिए हम स्टार्ट करते हैं। देखिएगा क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है हमारा, ए का रिलेशन जिस प्रकार एफ से है उसी प्रकार एन का रिलेशन किससे हो जाएगा, क्योंकि देखिए अक्षर सादृश्यता है, यानी कि हमें लेटर्स का संबंध बताना होता है। एक लेटर्स का संबंध दूसरे से दिया होता है, हमें तीसरे का जो ऑप्शन में दिए होते हैं उनसे बताना पड़ता है। जिस प्रकार ए एफ से संबंधित है उसी प्रकार एन किससे संबंधित हो जाएगा। देखिए हम बात करें ए की पोजीशन, ए की पोजीशन कितनी होती है एक, और एफ की पोजीशन कितनी होती है सिक्स। अब देखिएगा एक से सिक्स हुआ, कितना ऐड किया गया पाँच, पाँच ऐड किया गया तभी तो सिक्स आया, और सिक्स की पोजीशन कितनी होती है एफ। इसी प्रकार देखिए एन की पोजीशन कितनी होती है चौदह, और चौदह में जब हम पाँच ऐड करेंगे कितना हो जाएगा उन्नीस, और उन्नीस की पोजीशन कितनी होती है एस, एस पर आता है उन्नीस, यानी एन से हमारा एस हुआ जब हमने पाँच ऐड किया, तो ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए देखते हैं नेक्स्ट। देखिएगा बहुत सिंपल क्वेश्चन है, इसका आंसर दीजिए जल्दी। देखिएगा वाई स्क्वायर किससे चार से संबंधित है, उसी प्रकार बी स्क्वायर किससे संबंधित हो जाएगा। देखिएगा बहुत सिंपल है, वाई स्क्वायर यानी विपरीत क्रम में वाई का पोजीशन कितना होता है टू। देखिए उल्टे क्रम में बोलें तो जेड से, जेड का वन, जेड का वन, वाई का टू, और वाई स्क्वायर यानी टू का स्क्वायर कितना हो जाएगा हमारा फोर, तो वाई स्क्वायर की जगह कितना है फोर। इसी प्रकार we square, we का पोजीशन कितना होता है पाँच, और पाँच का स्क्वायर कितना हो जाएगा पच्चीस, कितना हो जाएगा पच्चीस, यानी ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए देखते हैं नेक्स्ट। देखिएगा बी का संबंध जिस प्रकार सोलह से है उसी प्रकार डी का संबंध किससे हो जाएगा। देखिएगा बी का पोजीशन कितना है? दो। बी का पोजीशन कितना है? दो। और दो पर हम चार की पावर लगा दें तो कितना हो जाएगा हमारा? देखिए दो मल्टीप्लाई दो मल्टीप्लाई दो मल्टीप्लाई दो, दो दूनी चार, चार दूनी आठ, आठ दूनी सोलह, कितना आ गया हमारा? सोलह, यानी बी पे चार की पावर लगाई हुई है। इसके बाद देखिए डी का पोजीशन कितना होता है? चार, और चार पर भी हम जब चार की पावर लगाएंगे तो देखिए चार इंटू चार इंटू चार इंटू चार, चार चौक सोलह, सोलह चौक चौंसठ, चौंसठ चौक दो सौ छप्पन, कितना? दो सौ छप्पन, यानी ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। उम्मीद करते हैं कि आप लोगों को अच्छे समझ में आ गया होगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। और देखिएगा सभी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट आपके DSEU junior assistant के लिए, क्योंकि सभी एनसीडी बेस्ड क्वेश्चन है, यानी इसलिए सभी क्वेश्चंस को अच्छे से क्लियर कर लें। और देखिए इसी बेसिस पर आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाएंगे, आपको इसी बेसिस पर क्वेश्चंस कंप्लीट करने हैं, इसी टाइप के क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे। देखिएगा एम डी जिस प्रकार एन जेड से संबंधित है उसी प्रकार आई के किससे संबंधित हो जाएगा। अब यहाँ पर देखिएगा, यहाँ पर ओनली हमें फर्स्ट लेटर देखना है। फर्स्ट लेटर आप इसका देखिए, फर्स्ट लेटर इसका देखिए, यानी दोनों का योग कितना है। देखिए एम और एन, एम आता है तेरहवें नंबर पर और एन आता है चौदहवें नंबर पर, दोनों का योग देखें तो कितना है? सत्ताईस। इसी प्रकार हम यहाँ पर देखेंगे फर्स्ट लेटर आई, आई का पोजीशन कितना होता है? नौ, और नौ में कितना ऐड किया जाए कि योग हमारा सत्ताईस हो जाए, यानी सत्ताईस में से नौ गया, नौ को घटा दो तो आ जाएगा हमारा अठारह, यानी अठारह ऐड किया जाएगा तभी हमारा सत्ताईस होगा, यानी कि अठारह पे क्या आता है हमारा आर, यानी आर का पोजीशन है अठारह, तो option number A right answer हो जाएगा आर जी। समझ में आया? चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। देखिएगा ए जी जे टी से रिलेटेड है, उसी प्रकार जे डी किससे रिलेटेड हो जाएगा। देखिएगा यहाँ पर ए का पोजीशन, यानी ए का पोजीशन एक है और जी का पोजीशन कितना है? सात। इसी प्रकार यहाँ पर देखिए जेड का पोजीशन, देखिए जेड का पोजीशन उल्टे क्रम में यानी विपरीत क्रम में कितना होता है? एक होता है। और टी का पोजीशन विपरीत क्रम में कितना होता है? सात होता है। उसी प्रकार जे का पोजीशन हमारा दस होता है और डी का पोजीशन चार होता है, जी डी का पोजीशन चार होता है। लेकिन अब उल्टे क्रम में दस किसका पोजीशन होगा? उल्टे क्रम में दस किसका पोजीशन होगा? तो देखिएगा क्यू का पोजीशन होगा, क्यू का पोजीशन होगा दस और चार किसका होगा? चार होगा डब्लू का, यानी क्यू डब्लू इसका राइट आंसर हो जाएगा। Option number C will be right answer of this question. चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर।
देखिएगा B P E S, B P E S N T, यानी जिस प्रकार बी पी ई एस से रिलेटेड है यानी संबंधित है, उसी प्रकार एन टी किससे संबंधित हो जाएगा। देखिएगा बी, बी से हुआ एस, बी से हुआ सॉरी ई। यहाँ पर हम देखिए कोडिंग करते हैं, इसके बाद आपको अच्छे से समझ में आएगा। देखिए बी, बी का पोजीशन दो, इसके बाद देखिए पी, पी का पोजीशन सोलह। अब देखिए बी पी से किया हुआ हमारा ई एस, ई का पोजीशन पाँच, एस का पोजीशन उन्नीस। अब यहाँ पर देखिएगा थोड़ा, दो से पाँच हुआ, कितना ऐड किया गया यहाँ पर तीन ऐड किया गया। अब देखिए सोलह से उन्नीस हुआ, कितना ऐड किया गया यहाँ पर भी तीन ऐड किया गया, तभी तो पाँच से उन्नीस हुआ, सॉरी सोलह से उन्नीस हुआ और दो से पाँच हुआ, यानी प्लस तीन किया गया। इसी प्रकार देखिए हम यहाँ पर करेंगे, एन कितने पे आता है हमारा चौदह पे, एन का नंबर कितना है चौदह, और चौदह में हम तीन ऐड करेंगे कितना हो जाएगा हमारा सत्रह, और सत्रह पे क्या आता है हमारा सत्रह, सत्रह पे क्या आता है हमारा क्यू, क्या आता है क्यू। तो देखिएगा क्यू हो गया हमारा। अब इसके बाद देखिए यानी एन से क्या हो गया क्यू। अब देखिए टी से, टी का पोजीशन कितना है हमारा बीस, और बीस में भी हम तीन ऐड करेंगे कितना हो जाएगा तेईस, और तेईस का पोजीशन क्या है यानी तेईस में नंबर पे क्या आता है डब्लू, यानी क्यू डब्लू इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। चलिए देखते हैं नेक्स्ट, देखिएगा A D E I, A D E I उसी प्रकार के एक्स किससे संबंधित हो जाएगा। यहाँ पर देखिएगा ए का पोजीशन एक, डी का पोजीशन चार, ई का पोजीशन पाँच, आई का पोजीशन नौ। यहाँ पर देखिए एक से पाँच हुआ, एक से पाँच हुआ यानी कि यहाँ पर चार ऐड किया गया। अब यहाँ पर देखिएगा चार से नौ हुआ, यहाँ पर पाँच ऐड किया गया। क्लियर। अब ऐसा ही यहाँ पर देखेंगे, पहले चार ऐड किया गया, इसके बाद पाँच ऐड किया गया। के का पोजीशन कितना होता है, के का पोजीशन ग्यारह, और ग्यारह में पहले हम चार ऐड करेंगे कितना हो जाएगा ग्यारह और चार पंद्रह, पंद्रह का पोजीशन क्या होता है ओ, यानी ओ आता है पंद्रहवें नंबर पे, तो यहाँ पे हमारा ओ हो गया। अब एक्स में हम पाँच ऐड करेंगे, एक्स कितने भी नंबर पे आता है हमारा एक्स आता है हमारा चौबीसवें नंबर पे, और चौबीस में हम जब पाँच ऐड करेंगे कितना हो जाएगा हमारा उनतीस। टोटल लेटर्स कितने होते हैं ट्वेंटी सिक्स, यानी उनतीस में से जब ट्वेंटी सिक्स सब्ट्रैक्ट करेंगे कितना बचेगा हमारा तीन, और तीन पे क्या आता है हमारा सी, तो यहाँ पे आ जाएगा हमारा सी, यानी ओ सी। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। देखिएगा ए जी जिस प्रकार आई ओ से रिलेटेड है उसी प्रकार ई के किससे रिलेटेड हो जाएगा। देखिएगा ए का पोजीशन, ए का पोजीशन एक और जी का पोजीशन सात। देखिएगा यहाँ पर हम ठीक से लिखते हैं थोड़ा। देखिएगा ए का पोजीशन एक और जी का पोजीशन सात, क्लियर। और यहाँ पर देखिए आई का पोजीशन नौ, ओ का पोजीशन पंद्रह। देखिए एक से नौ हुआ यानी ए से आई हुआ, एक से नौ हुआ कितना ऐड किया गया आठ, और यहाँ पर देखिए सात से पंद्रह हुआ कितना ऐड किया गया आठ, यानी दोनों में आठ प्लस किया गया। इसी प्रकार देखिए ई का पोजीशन कितना होता है पाँच, और पाँच में जब हम आठ ऐड करेंगे आठ और पाँच कितना होता है हमारा तेरह, और तेरह में नंबर पे क्या आता है एम, तो देखिए एम। इसके बाद देखिए के, के का पोजीशन कितना होता है ग्यारह, कितना होता है ग्यारह, और ग्यारह में जब हम आठ ऐड करेंगे तो कितना हो जाएगा उन्नीस, और उन्नीस का पोजीशन क्या होता है हमारा एस, यानी एम एस, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। चलिए देखते हैं नेक्स्ट। देखिएगा पी एस का संबंध जिस प्रकार वी वाई से है उसी प्रकार एफ आई का संबंध किससे हो जाएगा। देखिए पी से भी हुआ यानी पी हमारा सोलह नंबर पे आता है और वी हमारा कितने पे आता है, वी, वी आता है हमारा ट्वेंटी टू पे, यानी सोलह से बाईस हुआ, कितना ऐड किया गया सिक्स। इसी प्रकार एस से वाई हुआ, एस आता है हमारा उन्नीसवें नंबर पे और वाई आता है हमारा, वाई आता है हमारा ट्वेंटी फाइव नंबर पे, उन्नीस से पच्चीस हुआ, कितना ऐड किया गया सिक्स।
इसी प्रकार देखिए एफ में हम सिक्स ऐड करेंगे और आई में सिक्स ऐड करेंगे। एफ कितने पे आता है? छः, छः में हम छः ऐड करेंगे कितना हो जाएगा? छः और छः बारह, और बारह पे क्या आता है हमारा एल। इसी प्रकार देखिए आई कितने पे आता है हमारा नौ पे, और नौ में जब हम छः ऐड करेंगे तो कितना हो जाएगा पंद्रह, और पंद्रह पे क्या आता है हमारा ओ, यानी L O. Option number C इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखिए आज की वीडियो में बस इतना ही। इस सभी क्वेश्चन हमारे अक्षर सादृश्यता पे हैं, यानी कि लेटर्स, लेटर्स एनालॉजी पर हैं, इसलिए आप सभी क्वेश्चन कंप्लीट कर लीजिए और ऐसे ही क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे। और देखिए बहुत मुश्किल से DSEU junior assistant का प्रैक्टिस पेपर मिला है, इसलिए आप इसको बिल्कुल मिस मत करिए। जितने भी क्वेश्चन आपको बताया, बताए जाएं उतने क्वेश्चन आप अच्छे से कंप्लीट कर लीजिए। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो please video like share comment करके जरूर जाना, और यदि हमारे चैनल पर नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना ताकि हमारी वीडियो का नोटिफिकेशन आप सभी को मिल सके। अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, बेस्ट ऑफ लक।